कुछ सवालों का जवाब अंगिनत होता है, याने कि उसकी गिंती नहीं की जा सकती है, लाइक आस्मान में कितने तारे हैं? अंगिनत, आपकी सर पर कितने बाल हैं? अंगिनत, कुछ एक्सेप्शन्स शोड़के, राइट? बहुत तेज हो रहा हैं? अपर्टन चेंज के बारे में बात कर रहे हैं, जो आपकी लिस्टिंग को सस्पेंट करा सकता है. ये चेंज गूगल ने अनूश किया है 6th एप्रिल को, और ये चेंज हुआ है गूगल माई बिजनस की पोस्ट की पॉलिसी में. Google My Business Listing में regular post डालना ranking factor भी है और इससे views भी increase होते है यह post एक week तक आपकी listing के साथ दिखाई देती है और अगर आप एक week के बाद किसी भी post को देखना चाहते हैं तो उस listing की Google My Business की जो website होती है free वाली उसमें जाकर आप देख सकते हैं जहां यह post archive हो जाती है अभी तक इन post के content की कुछ normal policies होती थी लाइक उल्ट सीदे claims नहीं करने चाहिए spam नहीं होना चाहिए privacy issues नहीं होने चाहिए child exploitation से related content नहीं होना चाहिए या illegal content नहीं होना चाहिए बट इन सारे serious और भारी भरकम reasons के बीच में एक और reason जोड़ दिया गया है जो है phone number अगर आपकी post के text में उसके content में phone number है तो वो भी अब से post content policy का violation होगा और policy के violation पर Google क्या करता है परकतर देता है Google my business listing की post में phone number normally add कर ही दिया जाता है maybe आप branches का phone number देना चाहते हैं कोई support या call center का number mention करना चाहते हैं बट अब से ऐसा करने पर Google की policy के आप against जाएंगे और आप सिर्फ post के साथ में जो ये button आता है add करने का option उसमें से call now option को select करके call now button को post के साथ जोड सकते हैं बस that's it आपको याद ही रहेगा कि post के content में phone number को use नहीं करना है बट अगर आप गलती से भी इस गलती को नहीं करना चाहते हैं तो हमारे पास एक option है free का जब भी आप अपने tool GMB के free trial को use करके अपनी listing में post को schedule करते हैं या तुरंद ही post करते हैं तो ये tool अपने आप ही आपके post के content को scan करके उसमें मौजूद phone number के लिए आपको warning देता है जिससे आप गलती से भी गलती ना करें GMB में post schedule करने के लिए आपको post schedule option पर click करना होगा यहां आप अपनी धेर सारी listings में से कोई भी एक select कर सकते हैं और फिर image upload करिए content डालिए और अगर इस content में text में कोई 10 digit का number है तो इस तरह से आपको warning दिखाई देगी number को हटाइए button में से call now button को select करिए इस option को और चाहे तो post को schedule करिए यह तुरंत ही post कर दीजे हम ऐसे ही काफी सारे useful utilities को GMB में जोड रहे हैं हर रोज और बहुत जल्द ये tool अपनी beta version से बाहर आकर आपको अपनी listings को professionally और securely manage करने का option देगा GMB में register करने के लिए आज ही जाएए gmb.com पर और register बटन को click करिए या फिर app.gmb.com slash register पर directly जाएए तो याद रखिए कि अपनी google my business listing की post के content में यानि के text में वो number नहीं डालना है listing को safe रखिए वरना तारेगें तेरे जाएए Thank you so much for watching this video My name is Amitwari for Amitwari.net and I will see you next time Take care